इस देश में सेक्स पार्टी के लिए लाखों दे रही सरकार, हुआ विवाद। England में सेक्स पार्टियाँ कराने वाली एक कंपनी अनबेनेंट को सरकार की तरफ से छत्तीस हजार पाउंड्स यानी लगभग सैंतीस लाख रुपए की फंडिंग मिली है। England की आर्ट्स काउंसिल ने अनबेनेंट कंपनी को फंडिंग की है। इस फैसले पर कई लोगों ने सवाल उठाए हैं और विरोध भी जताया है। आलोचकों का कहना है, आम आदमी के टैक्स के पैसों को इस तरह खर्च नहीं किया जाना चाहिए। इस मामले में आर्ट्स काउंसिल England का कहना है कि उन्होंने ये cash corona culture recovery fund से दिया है और आर्ट्स काउंसिल England ने इस क्लब को एक क्रिएटिव प्रोडक्शन कंपनी बताया है, जिसके चलते ईस्ट लंदन की इकोनॉमी में बूस्ट आ सकता है। गौरतलब है कि अनबेनेंट का एक मशहूर क्लब है जिसका नाम क्लब वेरबेटोन है। यह एक एलजीबीटीक्यू फ्रेंडली क्लब है और इसे बीडीएसएम क्लब के तौर पर प्रचारित किया जाता है। इस क्लब में आने वाले लोगों की सिक्योरिटी और सेफ्टी का पूरा ख्याल रखा जाता है। इस क्लब में जाने के लिए खास तरह के ड्रेस कोड का इस्तेमाल किया जाता है। क्लब के एक प्रवक्ता ने खुशी जताते हुए कहा कि इस फंडिंग से हमें आर्थिक तौर पर बहुत ज्यादा मदद मिली है। ईस्ट लंदन में मौजूद इस क्लब का एक सोशल मीडिया ग्रुप भी है, जहाँ 5000 से ज्यादा लोग एक्टिव हैं। इसके अलावा इस क्लब के इंस्टाग्राम पर 15000 से अधिक फॉलोअर्स हैं। आर्ट्स काउंसिल England का कहना है कि यह कंपनी कोरोना काल के चलते ध्वस्त हुई नाइट लाइफ इकोनॉमी में नई जान फूंक सकती है और इस फंडिंग के सहारे ये कंपनी कई नई नौकरियाँ क्रिएट कर सकती है। आर्ट काउंसिल England के बयान में यह भी कहा गया कि हम समझ सकते हैं कि कुछ चीजें ऐसी होती है जो सभी के लिए नहीं होती है, लेकिन एक मल्टीकल्चरल देश होने के नाते यह हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम ऐसी संस्थाओं को भी प्रोटेक्ट करें जो मुख्यधारा समाज से अलग है। गौरतलब है कि आर्ट काउंसिल England सरकार द्वारा फंड की गई संस्था है जो डिजिटल कल्चर, मीडिया और स्पोर्ट्स से जुड़े आर्टिस्टिक गतिविधियों को प्रमोट करने में मदद करती है। इस संस्था का निर्माण साल उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। बता दें कि आर्ट काउंसिल England कई फिल्में भी प्रोड्यूस कर चुका है। इनमें the Trench, Ratcatcher, Hilary and Jackie, Bent Mansfield Park, Metroland, Baby Mother, Captain Jack, Beautiful Creatures जैसी कई चर्चित फिल्में शामिल हैं। जुड़े रहें Crack news.